गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट टेन वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट टेन वीडियो में एक्सरसाइज फोर पॉइंट फोर पे है और क्वेश्चन नंबर है सोलह। कह किसी भिन्न का हर अंश के दो गुने से एक ज्यादा है, यदि भिन्न और उसके व्युत्क्रम का योगफल, यहाँ देखिए इसको सुधार कर लेंगे, यह गलत दिया हुआ है, दो पूर्णांक सोलह बटा इक्कीस हो तो भिन्न ज्ञात कीजिए। तो यहाँ मान लेते हैं, माना माना भिन्न का भिन्न का अंश भिन्न का अंश बराबर में x, फिर लिखेंगे भिन्न का हर भिन्न का हर। तो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि किसी भिन्न का हर अंश के दो गुने से एक ज्यादा है, तो अंश के दो गुने से एक ज्यादा है, तो अंश और हर हमने लिख लिया, तो भिन्न आपका क्या होगा, अंश और बटा में हर। चलो प्रश्न से क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि भिन्न और उसके व्युत्क्रम का योगफल दो पूर्णांक सोलह बट्टा इक्कीस है, ठीक है। तो भिन्न आपका क्या है, x बट्टा दो एक्स प्लस वन, और इसका व्युत्क्रम क्या होगा, तो टू एक्स प्लस वन बटा में x, और इन दोनों का योगफल जो है, इन दोनों का योगफल वह है दो पूर्णांक सोलह बट्टा इक्कीस। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। एल सी एम लेंगे ना, यहाँ पे एल सी एम हो जाएगा आपका two x plus one into में x, इससे इससे भाग करेंगे, यह कट जाएगा, x जाके ऊपर इंटू करेगा एक्स स्क्वायर, यहाँ भाग करेंगे x cut जाएगा, यहाँ दो एक्स प्लस वन जाके इंटू करेगा तो टू एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, और बराबर में कितना हो जाएगा, यहाँ सॉल्व कर देते हैं तो इक्कीस दूना बयालीस और बयालीस में सोलह को जोड़ दो, कितना हो जाएगा जी अंठावन, तो अंठावन बटा में इक्कीस। चलिए यहाँ सॉल्व करते हैं, तो एक्स स्क्वायर प्लस, यहाँ देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाएंगे ना, तो टू एक्स का square plus two into two x into one और प्लस में वन का स्क्वायर, और बटा में हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स बराबर में अंठावन बटा में इक्कीस। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ हो जाएगा, देखो दो एक्स स्क्वायर है तो यहाँ दो एक्स का होल स्क्वायर है तो चार एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर पाँच एक्स स्क्वायर हो जाएगा, यह आपका चार एक्स हो जाएगा और प्लस का एक बटा में दो एक्स स्क्वायर प्लस एक्स बराबर में अंठावन बटा में इक्कीस, ठीक है। तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं ना, चलिए तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, तो इक्कीस में गुना होगा पाँच एक्स स्क्वायर प्लस का चार एक्स प्लस वन से, और अंठावन में गुना होगा दो एक्स स्क्वायर प्लस एक्स के साथ। चलिए गुना करते हैं, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका एक सौ पाँच एक्स स्क्वायर, इसमें गुना होगा तो कितना आ जाएगा आपका चौरासी एक्स और प्लस में इक्कीस, इधर कितना हो जाएगा तो यहाँ हो जाएगा एक, कितना हो जाएगा जी एक सौ सोलह ना, चलिए एक सौ सोलह और एक्स स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा अंठावन एक्स। चलिए अब इसको एक तरफ करते हैं तो यहाँ आपका हो जाएगा एक सौ पाँच एक्स स्क्वायर प्लस का चौरासी एक्स प्लस का इक्कीस माइनस का एक सौ सोलह एक्स स्क्वायर माइनस का अंठावन एक्स बराबर में जीरो। इसमें से इसको घटा देते हैं, ठीक है, तो माइनस का ग्यारह एक्स आएगा, ग्यारह एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब देखो यह देखो प्लस का है, यह माइनस का है, तो यहाँ भी घटाएंगे तो आपका आ जाएगा चौदह में से आठ जाएगा, यहाँ पे आएगा आपका छः और यहाँ पर जाएगा सात, सात में से पाँच जाएगा आपका दो, छब्बीस एक्स और प्लस का इक्कीस बराबर में जीरो, यही ना आएगा। चलो तो अब इसमें माइनस से गुना कर दो तो हो जाएगा ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस का छब्बीस एक्स माइनस का इक्कीस बराबर जीरो। इसमें से गुना करोगे तो आपका आएगा माइनस का दो सौ इकतीस एक्स स्क्वायर। चलिए यही आया ना, यानी कि दो सौ इकतीस का प्राइम फैक्टर करो पता चलेगा, दो तीन से जाएगा ना, तीन सात इक्कीस, तीन सात इक्कीस, फिर किससे जाएगा सात से ग्यारह बार में, तो ग्यारह तीन तैंतीस, तैंतीस में से सात जाएगा, आ जाएगा कि नहीं छब्बीस, तो ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस का तैंतीस एक्स और प्लस का सात एक्स माइनस का इक्कीस बराबर में जीरो। इन दोनों में ग्यारह एक्स कॉमन कर लो तो एक्स माइनस थ्री बचेगा, यहाँ से सात कॉमन करो एक्स माइनस थ्री बचेगा, दोनों ब्रैकेट में एक जैसा आ गया ना। चलिए बाहर निकाल लेते हैं, तो एक्स माइनस थ्री और ग्यारह एक्स प्लस सात बराबर में जीरो, अलग अलग कर देते हैं, एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, ग्यारह एक्स प्लस सात बराबर जीरो, तो यहाँ से एक्स बराबर तीन आ जाएगा, यहाँ ग्यारह एक्स बराबर माइनस का सात यानी कि एक्स बराबर माइनस का सात बटा ग्यारह। चूंकि चूंकि अंश एक एक प्राकृत संख्या होगा, प्राकृत संख्या होगा, इसलिए x बराबर तीन लेंगे, इसको छोड़ देंगे, ठीक है। तो आपका यहां से भिन्न जो था, भिन्न निकल के आ जाएगा। भिन्न क्या था, तो x बटा में टू एक्स प्लस वन ना, x का मान रख दो तीन बटा में दो गुना तीन प्लस एक, तो तीन गुना छः एक सात हो जाएगा, तो तीन बटा सात यहाँ से भिन्न आ जाएगा। समझ गए। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह देखो, कह रहा है किसी भिन्न का अंश हर एक से अधिक है। यदि क्या कह रहा है, किसी भिन्न का अंश हर एक से अधिक है, मतलब हर से एक अधिक है, ऐसा होना चाहिए था, हर से एक अधिक है। यदि भिन्न के भिन्न से इसका व्युत्क्रम घटाया जाए तो अंतर ग्यारह बट्टा तीस हो जाता है, तो भिन्न ज्ञात करिए। तो माना माना भिन्न का अंश मान लो पहले या हर मान लो पहले, उससे कोई नहीं फर्क पड़ेगा। भिन्न का अंश ही मानते हो कोई दिक्कत नहीं है। भिन्न का अंश x मान लिए तो भिन्न का हर, भिन्न का हर x minus one लेना होगा, आ नहीं तो हर को x मान लेते हैं तो अंश को x plus one लेना होता है, क्योंकि क्या कह रहा है कि किसी भिन्न का अंश हर से एक अधिक है, तो समझ रहे हैं ना, हर से एक अधिक है या, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं। अगर आप हर को x मान लेते हैं और अंश को x plus one मान लेते हैं तो भी चलता है, क्योंकि देख लो अंश जो है हर से एक अधिक है, दोनों कंडीशन हो सकता है। तो अब बताओ तो यहाँ से भिन्न आपका क्या हो जाएगा, तो भिन्न आपका हो जाएगा अंश और बटा में हर। प्रश्न से प्रश्न से यदि किसी भिन्न से, भिन्न क्या है आपका x बटा x minus one, उसका व्युत्क्रम घटाया जाएगा, तो इसका व्युत्क्रम x minus one बटा x ना होगा, इसका व्युत्क्रम यही होगा, घटाया जाता है तो ग्यारह बटा तीस हो जाता है। चलिए अब इसको एल सी एम लेके सॉल्व करते हैं, आपका आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे एल सी एम हो जाएगा x minus one into में x, इससे इसे भाग करेंगे x जाके ऊपर इंटू करेगा एक्स स्क्वायर माइनस, इससे आप भाग करेंगे x minus one जाके इंटू करेगा x minus one का होल स्क्वायर बराबर में ग्यारह बट्टा तीस। एक्स स्क्वायर यहाँ हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स और प्लस का वन, डायरेक्ट लिख दिए, फॉर्मूला लगा दिए माइनस बी का होल स्क्वायर, और नीचे हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स बराबर में ग्यारह बट्टा में तीस। चलिए सॉल्व करते हैं ऊपर, तो एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स माइनस का वन, देख रहे हैं ना सबका साइन बदल गया, और बटा में है आपका एक्स स्क्वायर माइनस एक्स बराबर में ग्यारह बट्टा तीस। तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, बचे हुए को क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ग्यारह में गुना होगा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स से और तीस में गुना हो जाएगा दो एक्स माइनस वन से, तो हो जाएगा यहाँ ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस का ग्यारह एक्स बराबर में साठ एक्स और माइनस का तीस। इसको इधर लेके आते हैं यहाँ पर, चलिए तो इसको एक तरफ करते हैं यहाँ पर, तो हो जाएगा आपका ग्यारह ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस का ग्यारह एक्स माइनस का साठ एक्स प्लस का तीस बराबर में जीरो। चलिए तो हो जाएगा ग्यारह एक्स स्क्वायर, यह दोनों माइनस का तो जुड़ जाएगा ना यहाँ पे, तो माइनस का हो जाएगा यहाँ पे सेवेंटी वन, माइनस का सेवेंटी वन एक्स और प्लस का तीस बराबर में जीरो। अब इसका गुणनखंड करना है तो यहाँ इसमें इंटू करोगे तो तीन सौ तीस आएगा ना, तो तीन सौ तीस का भाज गुणनखंड करके देख लेते हैं, तीन सौ तीस एक्स स्क्वायर आ रहा है तो तो यहाँ पे दो से ले जाएंगे एक सौ पैंसठ, तीन से ले जाएंगे तीन पचे पंद्रह और तीन पचे पंद्रह पचपन, अच्छा फिर पाँच से जाएगा ग्यारह, देखो ग्यारह तीन तैंतीस, तैंतीस दूना छियासठ, छियासठ में पाँच ऐड हो जाएगा तो आपका इकहत्तर आ जाएगा ना। चलिए यही सेट करेंगे, ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस का छियासठ एक्स माइनस का पाँच एक्स प्लस का तीस बराबर में जीरो। यहाँ से ग्यारह एक्स कॉमन कर लो तो एक्स माइनस छः बचेगा, माइनस पाँच कॉमन कर लो एक्स माइनस छः बचेगा, दोनों ब्रैकेट में सेम आ गया, एक्स माइनस छः को बाहर निकाल दो, बच जाएगा ग्यारह एक्स माइनस पाँच बराबर में जीरो। चलिए तो यहाँ से अलग अलग कर देंगे, एक्स माइनस छः बराबर जीरो और ग्यारह एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो, तो यहाँ से एक्स बराबर छः और यहाँ ग्यारह एक्स बराबर हो जाएगा पाँच, यानी कि एक्स बराबर पाँच बट्टा ग्यारह, पाँच बट्टा ग्यारह। चूंकि चूंकि भिन्न भिन्न का अंश अंश एक, भिन्न का अंश एक धनात्मक पूर्णांक के रूप में होगा, पूर्णांक होगा, धनात्मक पूर्णांक होगा, इसलिए x बराबर छः, x बराबर क्या आ गया, छः आ गया। तो हमारा भिन्न क्या हो जाएगा, तो भिन्न आपका जो था, भिन्न आपका है x बटा में x minus one, यानी कि छः बटा में छः माइनस वन, यानी कि छः बटा पाँच आपका भिन्न आ गया। समझ गए। क्वेश्चन नंबर अठारह देखो, ये कह रहा है कि किसी भिन्न का अंश हर से एक अधिक है, हर से एक अधिक है, यदि इसका व्युत्क्रम यदि इसका व्युत्क्रम भिन्न में जोड़ जा, जोड़ा जाता है तो योग आपका सोलह बट्टा तीस हो जाता है। तो भिन्न ज्ञात करें। चलिए तो यहाँ मान लेते हैं, माना भिन्न का भिन्न का अंश भिन्न का अंश बराबर में x और भिन्न का भिन्न का हर भिन्न का हर क्या हो जाएगा x minus one, क्योंकि देखिए कह रहा है कि किसी भिन्न का अंश हर से एक अधिक है, तो हर x minus one लेना होगा ना, ताकि यह एक अधिक कहलाए। चलिए तो यहाँ से आपका भिन्न क्या हो जाएगा, तो भिन्न हो जाएगा आपका x बटा में x minus one. प्रश्न से क्या कह रहा है कि यदि भिन्न में उसका व्युत्क्रम जोड़ा जाता है, यानी कि x minus x बटा x x बटा x minus one में जोड़ दिया जाता है व्युत्क्रम इसका x minus one बटा x, x minus one बटा x, तो आपका हो जाता है इकसठ बटा में तीस। चलिए यहाँ पे हम लोग एल सी एम लेते हैं, x minus one into में x, इसे से भाग करोगे x जाके इंटू करेगा एक्स स्क्वायर प्लस इसमें से भाग करोगे यह बचेगा, यह जाके ऊपर इंटू करेगा x minus one का होल स्क्वायर बराबर में इकसठ बटा में तीस। चलिए यहाँ सॉल्व करते हैं, एक्स स्क्वायर यहाँ हो जाएगा x square minus two x plus में वन, डायरेक्ट मैंने लिख दिया, और नीचे हो जाएगा आपका x square minus x equal to में इकसठ बटा तीस। चलिए यहाँ पे थोड़ा सॉल्व करते हैं, तो यहाँ हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर माइनस का दो एक्स प्लस का वन बटा में एक्स स्क्वायर माइनस एक्स बराबर में इकसठ बटा में तीस, यही ना हो जाएगा आपका। चलिए तो यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, तो इकसठ में गुना कर दो एक्स स्क्वायर माइनस वन से, सिक्सटी वन में इंटू कर देंगे एक्स स्क्वायर माइनस एक्स से, ठीक है, और तीस से गुना कर देंगे दो एक्स स्क्वायर माइनस का दो एक्स प्लस के वन से। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, तो इकसठ एक्स स्क्वायर माइनस का इकसठ एक्स बराबर में साठ एक्स स्क्वायर माइनस का साठ एक्स और प्लस का तीस। चलिए एक तरफ इसको करते हैं, इकसठ एक्स स्क्वायर माइनस का इकसठ एक्स माइनस का साठ एक्स स्क्वायर प्लस का साठ एक्स माइनस का तीस बराबर में जीरो। यहाँ यह घटेगा तो एक्स स्क्वायर, यह दोनों घटेगा, माइनस का एक्स और माइनस का तीस बराबर में जीरो। चलिए तो अब इसका गुणनखंड करना होगा ना, तो एक्स स्क्वायर माइनस का छः एक्स प्लस का पाँच एक्स माइनस का तीस बराबर जीरो। देखो घटेगा तो यह आ जाएगा और गुना होगा तो इनके गुणनफल के बराबर नहीं आ जाएगा। चलिए कॉमन करो, एक्स माइनस छः बचेगा, यहाँ से पाँच कॉमन करो, एक्स माइनस छः बचेगा, दोनों ब्रैकेट में एक जैसा आ गया ना, तो एक्स माइनस छः को कॉमन कर लो, यहाँ बच जाएगा एक्स और यहाँ बच जाएगा पाँच। चलिए अलग अलग कर दो, एक्स माइनस सिक्स बराबर जीरो, एक्स प्लस फाइव बराबर जीरो, यहाँ से एक्स बराबर सिक्स और एक्स बराबर माइनस का फाइव। तो चूंकि भिन्न का भिन्न का अंश भिन्न का अंश एक धन पूर्णांक के रूप में होगा, धन पूर्णांक होगा, इसलिए x बराबर क्या हो जाएगा छः। तो हमारा भिन्न क्या है, तो भिन्न आपका था x बटा x minus one ना, यानी कि हो जाएगा छः बटा में छः माइनस वन, यानी कि छः बटा में पाँच। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखो, कह रहा है कि एक भिन्न का अंश हर से तीन अधिक है, यदि भिन्न से उसका व्युत्क्रम घटा दिया जाए तो अंतर तैंतीस बटा अट्ठाईस हो जाता है। तो भिन्न ज्ञात करते हैं। यहाँ माना माना भिन्न का अंश भिन्न का अंश बराबर में x, भिन्न का हर भिन्न का हर, तो हर के बारे में क्या कह रहा है कि किसी भिन्न का अंश हर से तीन अधिक है, यानी कि हर आपको x minus तीन लेना होगा तभी ना तीन अधिक हुआ, तो आपका भिन्न क्या हो जाएगा, तो भिन्न हो जाएगा आपका अंश बटा हर, यानी कि x बटा में x minus three. प्रश्न से कह रहा है कि यदि भिन्न से उसके व्युत्क्रम को घटा दिया जाए तो भिन्न आपका क्या है, x बटा में x minus तीन है, और इसमें से किसको घटा देना है, यदि इसके व्युत्क्रम को, यानी कि x minus three बटा x को घटा देंगे तो आपका अंतर जो है तैंतीस बटा अट्ठाईस हो जाता है। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, यहाँ पे एल सी एम लोगे एक्स माइनस तीन गुना में एक्स बराबर में तैंतीस बट्टा अट्ठाईस, तो ये तो पहले लिख ही दो। यहाँ भाग करोगे यह कट जाएगा, एक्स जाके इंटू करेगा एक्स स्क्वायर, यह भाग करोगे यह कट जाएगा, यह जाके ऊपर इंटू करेगा एक्स माइनस तीन का होल स्क्वायर। चलो यहाँ पे एक्स स्क्वायर, इसको ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे तोड़ोगे तो एक्स स्क्वायर माइनस का छः एक्स प्लस का नौ आ जाएगा और बट्टा के नीचे है एक्स स्क्वायर माइनस का तीन एक्स, ठीक है। चलिए बराबर में तैंतीस बटा में अट्ठाईस, सॉल्व करते हैं थोड़ा सा। एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स माइनस का नाइन बटा में एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स बराबर में तैंतीस बटा में अट्ठाईस, यह कट जाएगा। इन दोनों में तीन कॉमन है ना, तीन कॉमन कर लो तो तीन दूना छः, तीन तीन नौ और नीचे है एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स बराबर में तैंतीस बटा में अट्ठाईस। तीन से इसको काट देंगे ग्यारह बार में, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो ग्यारह में गुना होगा एक्स स्क्वायर माइनस का तीन एक्स और यहाँ अट्ठाईस में गुना होगा दो एक्स माइनस तीन से, ठीक है। ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस का तैंतीस एक्स बराबर छप्पन एक्स और माइनस का कितना हो जाएगा तो चौरासी हो जाएगा। चलिए अब आगे सॉल्व करते हैं इसके बाद, तो एक तरफ करेंगे ना, चलो एक तरफ करोगे यहाँ पर तो हो जाएगा ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस का तैंतीस एक्स माइनस का छप्पन एक्स माइनस का चौरासी बराबर जीरो। ग्यारह एक्स स्क्वायर, यह दोनों माइनस का जुड़ जाएगा ना, तो यहाँ छः तीन नौ और पाँच तीन आठ, माइनस का नवासी और माइनस का चौरासी बराबर में जीरो। अब यहाँ इसका गुणनखंड करना होगा। चलिए तो अब यहाँ पे इसमें गुना करोगे तो माइनस का नौ सौ चौबीस एक्स स्क्वायर आएगा, तो नौ सौ चौबीस का भाज्य गुणनखंड करते हैं, दो से ले जाते हैं तो दो चौके आठ और कितना हो जाएगा दो छके बारह और दो एक दो दूना चार, फिर दो से ले जाएंगे तो आपका आएगा दो तीन एक, अब तीन से जाएगा, तीन से ले जाएंगे तो तीन सात इक्कीस, तीन सात इक्कीस। अच्छा यहीं से पेयर बन जाएगा, देखो ना सतहत्तर, तीन दूना छः, छः दूना बारह, सतहत्तर और बारह आपका ये आ जाएगा। ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस का सतहत्तर एक्स माइनस का बारह एक्स माइनस का चौरासी बराबर जीरो। यहाँ कॉमन करो ग्यारह एक्स तो यहाँ बचेगा एक्स माइनस सात, यहाँ कॉमन करते हैं माइनस का बारह तो यहाँ एक्स माइनस सात है ना, सॉरी यहाँ देखो ये माइनस का चौरासी इधर आके प्लस का हुआ है, देखो मैं गलती कर दिया हूँ, चलिए इसीलिए यहाँ माइनस का बना। चलिए दोनों ब्रैकेट में सेम आ गया, यहाँ बच जाएगा ग्यारह एक्स माइनस बारह। चलो अलग अलग यहाँ से कर देते हैं, तो x minus सात बराबर जीरो, ग्यारह एक्स माइनस बारह बराबर जीरो, यहाँ से x बराबर सात, यहाँ से ग्यारह एक्स बराबर में बारह, यानी कि x बराबर बारह बट्टा ग्यारह। चूंकि भिन्न का अंश एक धन पूर्णांक होगा, धन पूर्णांक है, पूर्णांक होगा, धन पूर्णांक होगा, इसलिए हमारा हो जाएगा यहाँ से x बराबर सात। तो हमारा भिन्न क्या है, तो भिन्न जो था वह है x बट्टा x minus तीन ना, x बट्टा x minus तीन था, x minus x बट्टा तीन। चलिए तो यहाँ पे रख देते हैं, हो जाएगा सात बट्टा सात माइनस तीन, यानी कि सात बट्टा चार आपका भिन्न आ गया। समझ गए। क्वेश्चन नंबर बीस देखो, कह रहा है कि किसी भिन्न का हर उसके अंश से तीन अधिक है, यदि एक अंश और हर दोनों में जोड़ा जाता है तो नया भिन्न और मूल भिन्न में एक बटा चौबीस का अंतर है। तो मूल ज्ञात करें, मूल भिन्न ज्ञात करें, यहाँ छोड़ दिया है, मूल भिन्न ज्ञात करें। ये तो माना माना भिन्न का अंश, भिन्न का अंश बराबर में x, भिन्न का हर क्या होगा, भिन्न का हर क्या होगा, तो क्वेश्चन में आपके कह रहा है ना कि किसी भिन्न का हर अंश से तीन अधिक है, तो अंश से तीन अधिक है तो x plus three हो जाएगा। चलिए तो आपका भिन्न भिन्न क्या होगा, तो x बटा में x plus three. प्रश्न से प्रश्न से कह रहा है कि एक जो है अंश और हर दोनों में जोड़ दिया जाता है, तो अंश में भी एक जोड़ देना है और हर में भी एक जोड़ देना है, ठीक है। तो यह नया जो भिन्न बना यह मूल भिन्न से, मूल भिन्न यानी कि x बटा x plus three, इन दोनों का जो अंतर आ रहा है एक बटा चौबीस आ रहा है। चलिए यहाँ सॉल्व करते हैं। यहाँ देखो हो जाएगा x plus one बटा में x plus चार कर देंगे, माइनस x बटा में x plus तीन बराबर में एक बटा चौबीस। चलिए यहाँ एल सी एम ले लो, तो x plus चार और गुना में x plus तीन बराबर जो है वो तो रहेगा ही, इसमें से भाग करोगे x plus तीन जाके x plus one में गुना करेगा ना, तो x plus one गुना x plus तीन, इसमें से भाग करोगे यह जाके ऊपर गुना करेगा तो x into x plus four. चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं, तो क्या हो जाएगा, गुना करोगे तो एक्स स्क्वायर प्लस का तीन एक्स प्लस का x plus का तीन, ठीक है, यहाँ हो जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर और माइनस का चार एक्स। चलिए बटा में एक्स स्क्वायर प्लस में तीन एक्स प्लस में चार एक्स प्लस में बारह बराबर एक बटा चौबीस। तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, यह देखो तीन एक्स और एक्स चार एक्स और इस चार एक्स से कट जाएगा, हटा देते हैं डायरेक्ट, एक स्टेप बच गया मेरा। तीन बटा एक्स स्क्वायर प्लस में सात एक्स प्लस बारह और बराबर में एक बट्टा चौबीस। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दे क्या, तो यहाँ से हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का सात एक्स प्लस का बारह, चौबीस तिया कितना हो जाएगा, तो चौबीस तिया हो जाएगा आपका बहत्तर। ठीक है, इसको एक तरफ करते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस का सेवन एक्स प्लस का बारह माइनस का बहत्तर बराबर जीरो। एक्स स्क्वायर प्लस का सात एक्स, यहाँ घटा दो तो माइनस का साठ बराबर जीरो। यहाँ पे गुणनखंड करना होगा ना जी, चलिए गुणनखंड करते हैं। तो हो जाएगा यहाँ पर एक्स स्क्वायर प्लस का बारह एक्स माइनस का पाँच एक्स माइनस का साठ बराबर जीरो। घटेगा तो इतना, गुना होगा तो इनके गुणनफल के बराबर। एक्स कॉमन होगा तो एक्स प्लस बारह, यहाँ माइनस पाँच कॉमन होगा तो एक्स प्लस बारह, दोनों ब्रैकेट में एक जैसा आ गया ना, बाहर निकाल दो इसको, यहाँ एक्स बच जाएगा, यहाँ माइनस का फाइव बराबर जीरो, अलग अलग कर दो, एक्स प्लस बारह बराबर जीरो, एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो। यहाँ से आपका x बराबर माइनस का बारह, यहाँ से x बराबर पाँच। ठीक है, तो चूंकि भिन्न का अंश भिन्न का अंश एक धन पूर्णांक होगा, धन पूर्णांक होगा, धन पूर्णांक होगा, तो पूर्णांक में यही ना आएगा आपका x बराबर पाँच। चलिए तो आपका भिन्न हो जाएगा यहाँ से भिन्न भिन्न x बटा में x plus तीन ना, यानी कि पाँच बटा में पाँच प्लस तीन, यानी कि पाँच बटा आठ यहाँ से आपका भिन्न आ गया। समझ गए। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखो, एक भिन्न का हर अंश से तीन अधिक है, यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो नए और मूल भिन्न का अंतर नौ बटा अट्ठासी होता है, तो मूल भिन्न ज्ञात करना है। तो माना माना भिन्न का अंश भिन्न का अंश बराबर में x, भिन्न का हर भिन्न का हर क्या हो जाएगा, तो कह रहा ना कि यदि भिन्न का हर अंश से तीन अधिक है तो ये x है तो x plus three ना हो जाएगा। चलिए तो आपका भिन्न क्या हो जाएगा, तो भिन्न हो जाएगा x बटा में x plus three. प्रश्न से कह रहा है कि यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो यहाँ x plus three और बटा में x plus three plus three, दोनों में तीन जोड़ दिया गया तो नए या नया भिन्न हो गया और मूल भिन्न दोनों का जो अंतर है वह नौ बटा अट्ठासी हो जा रहा है। ठीक है, चलिए अब इसको आगे सॉल्व करेंगे। तो x plus तीन बटा में x plus छः हो जाएगा माइनस x बटा x plus तीन बराबर नौ बटा में अट्ठासी। अब सॉल्व करेंगे, चलो तो इसका एल सी एम ले लो, यहाँ पे हो जाएगा एल सी एम इसका x plus six into में x plus three बराबर में नौ बटा में अट्ठासी। यहाँ भाग करोगे या जाके ऊपर गुना करेगा तो x plus three का होल स्क्वायर हो जाएगा। चलिए माइनस इसमें से भाग करोगे तो यह कट जाएगा, यह जाके ऊपर इंटू करेगा x into x plus six. यहाँ a plus B का होल स्क्वायर लगा देंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स प्लस का नौ आ जाएगा, यहाँ हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का सिक्स एक्स। नीचे इंटू करो तो एक्स स्क्वायर प्लस का तीन एक्स प्लस का छः एक्स प्लस का अठारह बराबर नौ बटा में अट्ठासी, ठीक है, यह कट जाएगा। ऊपर बच गया आपका नौ, तो हो जाएगा नौ बटा में एक्स स्क्वायर प्लस में नौ एक्स प्लस अठारह बराबर में नौ बटा में अट्ठासी। तो ऊपर ऊपर ऐसे काट सकते हैं एक बार में। चलिए क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स प्लस अट्ठासी सॉरी अठारह बराबर में आ जाएगा अट्ठासी। यह इससे गुना किया, यह इससे गुना किया, इसको इधर लाते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस का नौ एक्स प्लस का अठारह माइनस का अट्ठासी बराबर में जीरो। तो एक्स स्क्वायर प्लस का नौ एक्स माइनस का सत्तर हो जाएगा ना यहाँ पे बराबर में जीरो। तो इसका गुणनखंड करते हैं तो हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस में चौदह एक्स माइनस का पाँच एक्स माइनस का सत्तर बराबर जीरो। घटेगा तो आपका ये और गुना होगा तो इनके गुणनफल के बराबर। एक्स कॉमन करो, एक्स प्लस चौदह माइनस पाँच कॉमन करो, एक्स प्लस चौदह, दोनों ब्रैकेट में सेम आ गया, कॉमन कर लेते हैं। एक्स प्लस चौदह बाहर निकलेगा तो यहाँ एक्स बचेगा, यहाँ माइनस का पाँच बराबर जीरो। अलग अलग कर दो, एक्स प्लस चौदह बराबर जीरो, एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो। तो एक्स बराबर यहाँ से माइनस का चौदह और यहाँ से एक्स बराबर पाँच। तो चूंकि संख्या जो है, संख्या क्या होगी, एक धन पूर्णांक के रूप में होगी, अंश या हर जो भी है, तो चूंकि भिन्न का भिन्न का अंश एक धन पूर्णांक होगा, धन पूर्णांक होगा, धन पूर्णांक होगा, इसलिए हम लोग x बराबर पांच को ले लेंगे। तो हमारा भिन्न यहां से आ जाएगा। भिन्न क्या था, तो x बटा में x plus तीन ना, यानी कि पांच बटा में पांच प्लस तीन, यानी कि पांच बटा आठ यहाँ से आपका भिन्न आ गया। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक शेयर करेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो देखने के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में Bharati Bhawan, N C E R T, K C Sinha, इन सबके सॉल्यूशन दिए गए। Thanks for watching the video और कमेंट करके जरूर बताएंगे कि हमारे वीडियो आपको कैसे लगते हैं।